मेरा नाम दीपक त्यागी है। ये हमारा जो फार्म है ये ये मिथिलेश poultry farm के नाम से है, हमारी मम्मी जी के नाम पर है। ये हमने एक छोटा सा पैंतीस सौ बच्चों का अपना एक फार्म बनाया है, मुर्गी फार्म। इसमें हमने पहले जो है फ़ीड प्रो कंपनी थी, ये बुलंदशहर रहते हैं वहाँ पे, तो उनका बच्चा डालता हमने पहले शुरू में।
अच्छा, एक चीज बताओ, ये जो स्ट्रक्चर है ये कै बाई कै का है आपका?
जी। ये तीस बाई एक सौ दस का है।
तीस बाई एक सौ दस।
जी।
तो इसके बनाने में जो है पूरा ऑटोमेटिक है, पानी का सब चीज आपने किया हुआ है इसमें, लाइट का, पंखों का, तो इसमें जो खर्चा आया वो कितना आया?
जी। जी। लगभग ये खर्चा जी हमारे इसमें लगभग साढ़े छः के आसपास आया हुआ।
साढ़े छः लाख इसमें आपके लग गए, कंप्लीट लग गए।
जी, कंप्लीट है बिल्कुल उसमें। जी।
तो ये जैसे विचार बना आपका कि हमें ये काम करना है, तो ये विचार कहाँ से बना कि poultry farm करना है और contract farming करना है किसी कंपनी के साथ, तो ये जानकारी कहाँ से मिली?
जी। जी। ये जानकारी हम तो यूट्यूब पर देख देख के अपनी जानकारी जैसे एक दूसरे के आसपास हम कहीं जा रहे गवांड में जाना, तो वहाँ पर हमने देखा लोग बना छोटे छोटे फार्म बना रखे थे वहाँ पर, तो उन्होंने देख देख के हमने सोचा अपने मन में छोटा सा काम एक हम भी कर लें अपना।
हम्म। हम्म। जी।
बस नौकरी तो सब करते हैं, प्राइवेट नौकरी में कोई इतनी मज़ेदार तो है नहीं, ना इतनी सैलरी है।
जी।
तो हमने सोचा अपनी खेती के साथ साथ एक अपना एक छोटा सा फार्म बना लें, उसमें कंपनी के थ्रू पैसे का बजट तो बहुत कम है हमारा, तो हमने सोचा कोई कंपनी से ही चेक्स ले लेते हैं हम।
हम्म। हम्म।
उसमें जब अपना बजट हो जाएगा सही मतलब थोड़ा पैसों का, उसके बाद हम चाहे थोड़े बच्चे के ना हज़ार या दो हज़ार, तो उसके बाद हम थोड़े बच्चे अपने ही करेंगे।
हम्म।
कंपनी से इतना बेनिफिट तो है नहीं, पर यह थोड़ा खर्चा चलता रहता है सब।
अच्छा, एक चीज बताओ जी, एक क्या होता है कि बड़ा कंफ्यूजन है, अलग-अलग कंपनी अलग-अलग तरीके से डीलिंग करती है, तो आपने अब जो कर रहे हैं उस वो कौन सी कंपनी के साथ कर रहे हैं काम,
जी। जी। ये हम आईबी कंपनी है जी,
और इससे पहले अब जो कर रहे थे
वो फीड प्रो।
तो आ, आ, मतलब उसमें क्या समस्या आई आपकी?
उसमें समस्या थी ये थी कि उसके जो बच्चे होते हैं तो थोड़ा मोरलिटी ज़्यादा होती है, इसलिए हमने दूसरी कंपनी मतलब आईबी बच्चा लिया था थोड़ा सा, तो इसमें थोड़ी मोरलिटी कम है।
अच्छा, तो जो जब आपने उनके साथ काम किया तो आपको एक बैच में कितनी आमदनी हुई?
एक बैच में हमारे हिसाब से थोड़ी इसमें कम आमदनी हुई थी, लगभग पैंतीस हज़ार के आसपास हमारा जो चेक बना था उसमें।
अच्छा,
पच्चीस सौ बच्चों का।
पच्चीस सौ बच्चों पे पैंतीस हजार आप, आपको मिले थे।
पैंतीस हज़ार का जी।
तो उसमें क्या होता है कि जो और जो पैंतीस हजार रुपये आपको मिले थे उसमें और अदर कोई खर्चा तो नहीं था?
नहीं नहीं, उसमें खर्चा काट के है ये सब, पैंतीस हज़ार जो आए थे हमारे हमें मिल गया था।
वो सब कुछ काट के आपको मिल गया, उसके अलावा कुछ नहीं।
नहीं और खर्चा कोई
बाकी तो ये जो जैसे मान लिया लाइट का है, तो लाइट का क्या है, आपने यहाँ कनेक्शन ले रखा है?
नहीं नहीं नहीं, कनेक्शन नहीं ले रखा है इसमें हमने हमने सोलर पैनल लगा रखा है इसमें चौदह सौ वाट, दो बैटरी रख रखे हैं, इससे ही हमारा सब कुछ कंट्रोल होता है सब इससे, कोई जनरेटर नहीं चलाया।
अच्छा, और और जो पानी पानी का इंतजाम किस तरीके से किया हुआ है?
पानी का इंतजाम जो है सब ऑटोमेटिक लगा रखा है इसमें, समरसेबल है, एक टैंक रखवा रखा है, तो उसमें टैंक को भर देते हैं तो वो सब ऑटोमेटिक पानी चलता है।
हम्म। अगर बाई चांस जैसे इंद्रदेव की नज़र थोड़ी कैड़ी हो जाए और बरसात वगैरह मौसम धुंधला हो जाए और सोलर पैनल काम ना करें तो फिर क्या करोगे?
जी जी। भाई ये है थोड़ा जनरेटर में थोड़ा तेल डाल लो एक दो लीटर अपना, हत्ती मारो बस, जनरेटर रख रखा है यहाँ।
अच्छा, मतलब जनरेटर भी रख रखा है। हाँ, मतलब इमरजेंसी अगर कोई आ जाती है तो जनरेटर का काम कर।
हाँ ये वो समस्या होती है तो जनरेटर स्टार्ट कर लो अपना, पानी भर लो।
जी। अच्छा, अब उनके साथ काम किया, फिर उसके बाद में आईबी कंपनी के साथ आपने काम किया, तो वो किस तरीके से डीलिंग होती है आपस में?
जी।
मतलब डीलिंग क्या है मतलब ये आपस में बात करनी पड़ती है कंपनी का जो मैनेजर आता है मतलब वो फार्म देखना आता है कंप्लीट फार्म है नहीं है।
हम्म। हम्म।
फिर उसके बाद सारे जो कंपनी में मतलब डॉक्यूमेंट्स लगाए जाते हैं।
अच्छा, डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या देना पड़ता है?
जी। उसमें अपना एक बैंक की पासबुक की photocopy Aadhaar card PAN card की फोटोकॉपी और जी दो ब्लैंक चेक, एक जो सरकारी गारंटर मांगते हैं उसके भी दो चेक लेते हैं blank cheque, Aadhaar card PAN card की फोटोकॉपी पूरी देनी पड़ती है।
हम्म। हम्म।
सारे डॉक्यूमेंट्स पूरे करके उसके बाद ही हमें बच्चा देते हैं।
अच्छा, बच्चा और फीड और दवाई वगैरह जैसे मतलब होती है,
जी। सब सब उनकी रहती है दवाई वगैरह, सब उनका उनका ही जो सुपरवाइजर वो समझा के भी जाता है हमें दवाई किस तरीके से लगानी है।
सब दवाई वगैरह सब कुछ उनका रहता है। अच्छा, लगाना है, कैसे करना है या इनकी केयर कैसे करनी है।
जी जी, वो सब समझाते हैं।
तो मतलब वो जिस दिन बच्चा डालते हैं उससे लगातार आते हैं आपके यहाँ?
नहीं वैसे तो शुरू के जो लोट पे, जैसा पहला लोट हमने बच्चा पहली बार लिया कंपनी से, तो डॉक्टर लगभग डेली आता है, कोई आधा दिन आता है तो मिस हो जाता है, संडे में उनकी छुट्टी रहती है वैसे तो।
हम्म। अच्छा। हम्म।
और जब हम जानकारी मतलब कोई हर तरीके से मतलब सीख गए हर तरीके से मतलब बच्चे को, तो वो फिर दिन छोड़ छोड़ गए, दो दिन बाद, तीसरे दिन या पाँचवें दिन ऐसा आते रहते हैं।
और नहीं अगर नए होते हैं तो लगातार आते हैं।
हाँ लगातार आते हैं उसमें, कोई समस्या हो कोई दिक्कत हो मतलब बच्चे के बारे में हम फ़ोन पर ही बात कर सकते हैं उनसे।
जी। तो जब से आपने फार्म ये बनाया है तो आपने कितने बैच इससे निकाल दिए हैं?
जी। हमने जी पांच बैच निकाल दिए, तीन फीड बरो के, दो आईबी के, ये तीसरा बैच है हमारा,
पांच, दो आईबी के। तो जो आईबी, अच्छा अब जो आईबी का है तीसरा है ये, तो जो दो बैच रहे हैं उसमें कैसा एक्सपीरियंस रहा, कैसी मतलब आमदनी रही,
तीसरा है जी। उसमें आमदनी बढ़िया रही थी, फीड प्रो से बढ़िया आमदनी है उसमें हमारा। फीड प्रो के थोड़े कम पैसे आ रहे थे, चाहे थोड़ा कमरा पैंतीस का कभी पैंतालीस का ऐसे बनते रहे, इसमें पचास भी है, पचपन का भी है, ऐसा है।
कितने बच्चों पे?
शुरू के लोट में इसमें अट्ठाईस सौ कुछ बच्चे आए थे हमारे जो आई बी के आए थे, और जो दूसरे लोट में आए छब्बीस सौ कुछ आए थे इसमें, साढ़े छब्बीस सौ के आसपास, ये साढ़े पच्चीस सौ आए थे।
अच्छा। अच्छा, और और ये कितने हैं? तो जैसे आप ये बच्चा आया, कै दिन का बच्चा है ये?
ये लगा अब तो फिलहाल हमारा ये चार दिन का बच्चा हो गया है, छः तारीख में आया था।
तो और ये जो है कितने दिन तक आपके पास रहेगा?
हमारे पास ये लगभग पैंतीस छत्तीस दिन लोग रहता है।
पैंतीस छत्तीस दिन में कितना वेट हो जाता है?
वेट जो है वही बच्चा तीन किलो का भी आता है, कोई ढाई का, कोई पौने तीन का, कोई दो का भी रहता है। तो उसमें एवरेज चेक होता है, गाड़ी जब पूरी लोड होती है उसके बाद कांटे पे जाने के बाद एवरेज चेक होता है, लगभग बाईस सौ की एवरेज आनी चाहिए पैंतीस छत्तीस दिन में।
अच्छा, इक्कीस सौ बाईस सौ का मतलब हो जाता है बच्चा।
हाँ चल जाता है, इतना चल जाता है, साढ़े इक्कीस सौ बाईस सौ आ जाओ जी।
तो वो जो वेट है वो कितना फीड खाने के बाद होता है?
जो है जो है साढ़े इक्कीस सौ या बाईस सौ मतलब एवरेज आ रहा है तो दो किलो फीड में मतलब इतना आ जाना चाहिए खाने का, लग जाता है एक बच्चे का।
हाँ, दो किलो फीड लग जाता है एक बच्चे पे। तो अगर देखा जाए तो ये जो कंपनियां आपको प्रॉफिट देती हैं वो किलो के हिसाब पे देती हैं, किस तरीके से देती हैं?
ये जो कंपनी है जी आई बी, इसका तो हमने वो तरीके से ही देखा है, ये जो है एफ सी आर निकालती है, बच्चे ने कितना दाना खाया कितना वजन दिया।
अच्छा,
अगर इतना मतलब हमारा दो किलो दाना खा के मतलब फीड खा के जो है तो बाईस सौ के अगर एवरेज आ रही है तो हमारा रेट मतलब साढ़े सात या आठ का तो रेट है ही, जो डाउन रेट है बिल्कुल मंडी का, उसके हिसाब से बता रहा हूँ मैं आपको।
किलो का। हम्म।
अगर हमने मतलब बच्चा तैयार इक्कीस इक्यासी में अस्सी रुपये में बच्चा तैयार कर दिया हमने, तो हमें अलग से भी मतलब उसमें बेनिफिट मिलता है, हमें दस का भी रेट मिल जाता है, बारह का भी, बीस लोग बीस तक भी मिलता है अगर बच्चे को कम से कम दाने में हम वजन ज़्यादा देते हैं तो बढ़िया वजन देते हैं जी।
हम्म। बढ़िया वजन दे दिया, केयर करके, अच्छा खुला रख के।
अच्छा तरीके से मतलब केयर करो, इनकी देखभाल रखनी चाहिए।
हम्म। तो भाई जी अब बात आती है ये कि कंपनी के साथ काम कर रहे हो, अगर कोई और किसान भाई ये करना चाहें, कंपनी के साथ करना चाहें तब अच्छा है या अपना काम करें तब अच्छा है?
जी। जी। देखो जी, अपना ही करा तो अच्छा, उसमें अगर पैसे की थोड़ी समस्या होती है हर किसी पे, कोई इतना बड़ा तो है नहीं कि किसके पास पैसा पेड़ पर झड़ रहा है जैसा भी है।
हम्म हम्म
थोड़े अगर अगर पैसे है तो छोटा सा एक फार्म बनाओ, पहले हज़ार का बना लो, दो हज़ार का बना लो, पहले कंपनी के थ्रू बच्चा घेरो आप, आपका रिजल्ट पहले जो डालोगे कंपनी के थ्रू, उसमें एक्सपीरियंस नहीं है, जब आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा हर तरीके से, मतलब लग रहा है कि आपको इसमें काम में हम सही तरीके से मतलब बढ़िया हो चुके हैं, देखभाल बढ़िया करते हैं, तो उसके बाद हम समझने लगे।
हम्म। पहले हाँ, जब मतलब एक्सपीरियंस नहीं है ना। हम्म बिल्कुल। हाँ, समझने लगे दवाओं को, मौसम को, बच्चे को, उसके मिजाज को।
हाँ, हर चीज़ का, हाँ जी, सही बात है।
ठीक।
तो उसके बाद हम दो चार लोट में हम समझ जाएंगे सारी बात। उसके बाद चाहे अपने ही थोड़े बच्चे करो, चाहे हज़ार या पाँच सौ बच्चे अपने डालो, उसमें देखो फिर कितना मजा है, उसमें बेनिफिट ज़्यादा होता है थोड़ा।
तो भाई जी आपने जो है इतनी अच्छी बात बताई कि भाई हम contract farming कर रहे हैं, लेकिन ये नहीं है कि हम बंधे ना कंपनी के साथ, यहाँ से सीखें।
जी। नहीं, बदना किस बात का, हमारा फार्म है अपना, बदना किस बात से उनसे, तो अपना फार्म अपने खेत पर कर रखा हमने, उन्होंने बच्चे तो ले रहे हैं, उनकी देखभाल कर रहे हैं, उन्होंने हमें बच्चा दे दिया, दाना दे दे, देखभाल कर रहे हैं, वो अपने माल को ले जा रहे हैं।
हाँ हाँ
बदना किन चीज से उन्हें जब जी करे जब चेंज कर सकते हैं, और बच्चा डाल सकते हैं अपना,
हाँ, मतलब अपना डाल लें या किसी और कंपनी का भी चेंज कर सकते हैं।
किसी और कंपनी डाल लें, ऐसे कोई बंदा वाली बात कुछ नहीं है इसमें।
तो भाई जी आपने ये जो है contract farming की इतनी अच्छी जानकारी दी, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी नमस्कार।